जनरल bajwa ये फरमा गए हैं कि काश हमारा हाथ भी उतना ही खुला होता जैसे हिंदुस्तानी फौज का है, और काश हमारी कौम फौज के साथ वैसे ही खड़ी होती जैसे हिंदुस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी है।
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज Pak media बात कर रहे कैसे pakistan के पूर्व army chief general Bajwa retire होने के बाद भी भारत पर रो रहे हैं। उनका भारत पर रोना बंद नहीं हुआ। आपको याद होगा मैंने एक वीडियो दिया था कैसे उन्होंने रिटायर होने से पहले भी भारत पर और भारतीय आर्मी पर रोया था, और अब रिटायर होने के बाद भी वो कह रहे हैं कि भारतीय आर्मी की तरह इज्जत पाकिस्तानी आवाम पाकिस्तानी आर्मी को नहीं देती, और भारतीय आर्मी जैसी हरकत करती है वैसी पाकिस्तानी आर्मी नहीं करती। मतलब कि कश्मीर में वो जो कहते हैं कि भारतीय आर्मी करती है वो सब झूठी चीज़ है। तो bajwa ने कहा है कि अगर भारतीय जैसे अपने आर्मी के पीछे हर चीज़ में खड़े होते वैसे पाकिस्तानी अपने आर्मी के पीछे खड़े नहीं होते। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके ये वीडियो देखते हैं।
आ रहे हैं।
अच्छा चौधरी साहब, ये बताइएगा, कल स्टिक की चेंज होना है, स्टिक ने आर्मी चीफ को स्टिक देनी है जनरल bajwa ने।
जी।
छह साल दौर में कोई जनरल bajwa के अच्छे कारनामे आपको याद हो जो उन्होंने किए हों?
कल कर रहे हैं जो स्टिक दे रहे हैं।
हाँ जी, अच्छे कारनामे।
जाते जाते जनरल bajwa ये फरमा गए हैं कि काश हमारा हाथ भी उतना ही खुला होता जैसे हिंदुस्तानी फौज का है, और काश हमारी कौम फौज के साथ वैसे ही खड़ी होती जैसे हिंदुस्तानी अवाम अपनी फौज के साथ खड़ी है। हैं जी, अगर ये हो गया तो बनेगा क्या? अगर पाकिस्तानी अवाम भी हिंदुस्तानी अवाम की तरह हो गई जैसा कि गिला शिकवा किया जा रहा है, डिमांड की जा रही है, तो बनेगा क्या? ये उन्होंने फरमाया, यानी जनरल bajwa ने फरमाया कि हिंदुस्तान की फौज दुनिया में सबसे ज्यादा इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां करती है, लेकिन हिंदुस्तान की अवाम फिर भी उनके साथ खड़ी है, अ, जबकि पाकिस्तानी फौज की कुर्बानियों के बावजूद हम पर बहुत तनकीद होती है। अच्छा जनाब, फिर उन्होंने अपना तज्जिया किया। उन्होंने कहा pakistan के पास एक मजबूत और महंगी फौज रखने की बुनियादी वजह यही है कि हिंदुस्तान हमारा अज़ली दुश्मन है। हमने अप, अपनी कितनी नस्लों को ये तालीम दी है कि हम भी और हमारी फौज भी हिंदुस्तान की फौज और उसके अवाम से बहुत बेहतर है। हमारा एक मर्द मुजाहिद दस हिंदुस्तानी फौजियों का मुकाबला कर सकता है। अब बात यह है कि इससे बहुत से सवालात उठते हैं। मसलन ये कि इसका पहला सवाल तो ये है कि हिंदुस्तान की कितने फीसद अवाम को अपने आर्मी चीफ का नाम पता होगा? मेरा ख्याल है 95% वहाँ की अवाम को ये पता ही नहीं होगा कि उनके आर्मी चीफ का नाम क्या है। कि मैंने कई बुजुर्गों से पूछा कि आपने अपने ज़माने में किसी अयूब खान की, किसी याहिया की इतनी बेइज्जती सुनी थी? सबने कहा नहीं। जनरल ज़िया और मुशर्रफ की बेइज्जती हमने आंखों से देखी है, लेकिन वो भी चंद दिन की थी। अब बात यह है कि ये जो उन्होंने बेइज्जती की बात की है ना, वो बेइज्जती आप गलत मानों में मत लें, यानी ये कि हम नहीं कह रहे, वैसे मतलब जान के मान पाऊँ, तो मैं ये वो नहीं बोल रही बेइज्जती, मैं कैसे ये लफ्ज़ बोल सकती हूँ, यहीं पे रहना हमने, मतलब यहाँ से मुराद वापस जाना है अभी ये। लेकिन जो सवाल है वो सवाल ये है कि क्या, जैसा मैंने पहले तो ये कहा कि हिंदुस्तान की कितनी कौम को पता होगा उनके आर्मी चीफ का नाम क्या है, क्या हिंदुस्तान के किसी आर्मी चीफ ने अपने किसी वज़ीर आज़म को बर्खास्त किया? हिंदुस्तान के कितने आर्मी चीफ्स ने अपने कितने वज़ीर आज़मों को फांसी पर लटकाया? हिंदुस्तान के किस आर्मी चीफ ने एक्सटेंशन मांगी? क्या हिंदुस्तान के किसी आर्मी चीफ ने दूसरी मर्तबा भी एक्सटेंशन मांगी? भारत का वो कौन से फौजी अफसरान हैं जिन पर करप्शन के इल्ज़ामात आए हों? क्या हिंदुस्तानी अवाम ये कहती भी नज़र आई कि ये तो उसके सिपा सालार ने, उसके आर्मी चीफ ने अरबों की करप्शन कर डाली? क्या हिंदुस्तानी अवाम कभी ये कहती हुई नज़र आई कि ये तो कू कर लिया गया, ये तो मार्शल लगा दिया गया है, ये क्या किया? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नज़र आई कि सियासत में मदाखलत हो रही है, ऐसा ना करें? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि उनका वोट तो ज़ाया हो गया, उनका वोट ही नहीं पड़ा, वोट डाला किसी को पड़ किसी को गया, और ये तो ये तो कोई फ़ायदा नहीं वोट डालने का? क्या हिंदुस्तान की अवाम कभी ये कहती हुई नजर आई कि उनके वज़ीर आज़म को उतारने की कोशिश की गई है? जो बात की गई है, जो शिकवा किया गया है, ये इमरान खान की उस सियासत का नतीजा है जिसमें इमरान खान ने ये कहा कि अगर मैं नहीं तो तुम भी नहीं, पहले तुम वज़ीर आज़म को लटकाते रहे थे, अब ऐसा मैं नहीं होने दूंगा। तो साहिबो, बात जो है वो यही है, इस सब का नतीजा ये है।
नए आर्मी चीफ भी आ चुके हैं। अब देखने वाली बात यह है कि नए आर्मी चीफ आने के बाद इमरान खान या फवाद चौधरी साहब के साथ कैसे रहते हैं, और अगर इमरान खान साहब ये चाह रहे हैं कि उनको दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए, इलेक्शंस करवा दिए जाए और इलेक्शंस के बाद उन्हीं को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए, <clears throat> सॉरी, तो वो उसमें आ, क्या रोल प्ले करते हैं और होता भी है यानी। लेकिन फवाद चौधरी साहब की एक चीज़ और मैं आपको बताती जाऊं कि आजकल वो अमेरिकन एम्बेसी के बड़े चक्कर लगा रहे हैं और सुनने में यह आया है कि जी अमेरिकन एम्बेसडर जो है उनसे और दूसरे लोगों से वो मिल बुला के बात करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि स्टैब्लिशमेंट के ऊपर किसी किस्म का प्रेशर डाला जा सके कि इमरान खान साहब को एक बार फिर प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए, जो कि फिलहाल होता हुआ नजर नहीं आ रहा, क्योंकि जो कुछ इमरान खान की पार्टी ने और इमरान खान साहब ने अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप जाने के बाद किया था, उसके बाद लगता तो ऐसा नहीं है कि उनको कोई किसी किस्म की सपोर्ट मिलेगी।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे बात करते हैं। तो bajwa की मुझे एक चीज़ समझ नहीं आती, bajwa को इज्जत चाहिए भारतीय आर्मी जैसी, पर हरकतें वो पाकिस्तानी आर्मी जैसे करते हैं। भारतीय आर्मी ने कभी भी वैसी हरकतें नहीं की जो pakistan army pakistan के अंदर करती है।
Bajwa ने जो कहा कि भारत आर्मी ह्यूमन राइट्स वायलेशन करती है, तो करती है, और उसके लिए भारतीय आर्मी जो लोग ह्यूमन राइट्स वायलेशन करते हैं उन्हें सजा भी देते हैं। पाकिस्तानी आर्मी की तरह उनका बचाव नहीं करते या उन्हें प्रमोशन देके उनकी प्रोटेक्शन नहीं करते। और ये भी bajwa ने झूठ बोला कि भारतीय आर्मी पाकिस्तानी आर्मी से ज़्यादा ह्यूमन राइट्स वायलेशन करती है, ये पूरा झूठ है। सिर्फ बलूचिस्तान में ही पाकिस्तानी आर्मी जितनी ह्यूमन राइट्स वायलेशन करती है उतना भारतीय आर्मी ने आज तक नहीं किया होगा, और ये बलोच बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं। तो bajwa ने इस मामले पर भी झूठ बोला है। और भारतीय आर्मी ने कभी भी अपने लोगों को अमेरिका को नहीं बेचा जैसे पाकिस्तानी आर्मी ने बेचा है डॉलर्स लेने के लिए। और पाकिस्तानी आर्मी जो कहते हैं कि हमारे अस्सी हज़ार लोग मारे गए आतंकी हमले में, ये भी पूरा झूठ है। पाकिस्तानी आर्मी अस्सी हज़ार का नंबर इसलिए देती है क्योंकि तब अमेरिका हर बंदे के पीछे पाकिस्तानी आर्मी को पैसा देता था, तो जितने ज़्यादा लोग पाकिस्तानी आर्मी कहती कि मरे हैं उतने ज़्यादा डॉलर्स पाकिस्तानी आर्मी को मिलते, तो इसीलिए पाकिस्तानी आर्मी ने ये अस्सी हज़ार का नंबर बना दिया। तो ये तो हरकत है पाकिस्तानी आर्मी की। पाकिस्तानी आर्मी अपने लोगों को बेच के डॉलर कमाते हैं और ऐसी हरकतें करने के बाद उन्हें भारतीय आर्मी जैसी इज्जत चाहिए। तो bajwa को अगर भारतीय आर्मी जैसी इज्जत चाहिए तो पहले भारतीय आर्मी जैसी हरकतें करना शुरू करें। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि रिटायर होने के बाद bajwa को भारत पे ना रोक के अपने जो डॉलर्स उन्होंने कमाए हैं आर्मी चीफ रहते उसको एंजॉय करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.